हेलो दोस्तों, cooking food with Smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम आपके लिए एक ऐसे नाश्ते की recipe लेकर आए हैं जिसको आप फटाफट से बनाकर तैयार कर लेंगे और ये इतना टेस्टी है कि आपको खा के मज़ा ही आ जाएगा। ये बाज़ार के समोसे और कचौड़ी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बाज़ार से कुछ भी आपको एक्स्ट्रा लाने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इसके लिए आपको दो कच्चे आलू ले लेने हैं, उनको अच्छे से छील कर साफ़ कर लेना है और जो मोटा वाला ग्रेटर आता है ना, उससे आपको इसको ग्रेट कर लेना है। तो अगर आप मोटे वाले ग्रेटर से इसको ग्रेट करेंगे तो इसके थोड़े मोटे मोटे लच्छे निकलेंगे, जिससे नाश्ता बहुत ही टेस्टी और Crispy बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से मैंने आलूओं को ग्रेट कर लिया है और ग्रेट करने के बाद अब हम इसको धुल लेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से इसके आलू के लच्छे निकले हैं। तो बस अब हम पानी ले लेते हैं और सारे लच्छों को इस पानी में डाल देंगे और इसको साफ़ कर लेंगे, जिससे इसमें जितना भी स्टार्च होगा वो निकल जाएगा। इस तरह से मैंने आलूओं को दो से तीन बार पानी से अच्छे से धुल लिया है और ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो चुके हैं। अब किसी दूसरे बर्तन में हम इसको अच्छे से निचोड़ते हुए निकाल लेंगे। पानी को अच्छे से निचोड़ देना है क्योंकि हमें इसमें एक्स्ट्रा पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। और ये देखिए दबाते हुए बिल्कुल अच्छे से पानी को हमने निचोड़ दिया है। सारे आलूओं को इसी तरह आपको निकाल लेना है। और ये मैंने दो प्याज ले लिए हैं, तो ये मीडियम साइज़ के प्याज थे और इनको मैंने पतला पतला काट लिया है। और इस तरह से इनको अच्छे से दबाइएगा जिससे इनके अच्छे से खिले खिले लच्छे हो जाएं। और ये देखिए दबाते हुए कितने अच्छे से खिले खिले लच्छे हो चुके हैं। और अगर आप लोग अगर प्याज नहीं खाते हैं तो प्याज के बिना भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। जो आलू हमने निकाल कर रखे थे पानी से, उसी में इस प्याज को भी मिक्स कर देते हैं। और अब हम इसमें डाल देते हैं बेसन। तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा बेसन की ज़रूरत नहीं है, केवल चार चम्मच बेसन ही हम इसमें डालेंगे क्योंकि हमें कोई बेसन के पकौड़े नहीं बनाने हैं। बस इतना बेसन डालेंगे जिससे इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग आ जाए। थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है और थोड़ी सी ही हींग डालेंगे। जब भी आप बेसन की कोई चीज़ बनाएं तो उसमें हींग ज़रूर डालिएगा। साथ ही इसमें एक चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दिया है। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। आप चाहें तो मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा साबुत जीरा डाल दिया है। एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है और साथ ही स्वादानुसार नमक डाल देंगे। हम इसमें बहुत ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, फिर भी ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो एक बार आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और बस हल्के हाथों से अभी हम इसको मिक्स कर देते हैं। जैसे जैसे हम इसको मिक्स करेंगे ये ढीला होता जाएगा।
और ये देखिए कितने अच्छे से इसमें बाइंडिंग आ चुकी है। मैंने इसमें बहुत ज़्यादा बेसन का इस्तेमाल नहीं किया है, बस इतना ही बेसन डालकर आपको इसमें मिक्स कर देना है। और ये देखिए अभी मिक्स हो चुका है तो इसमें हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डाल देते हैं और अब इसको भी मिक्स कर देंगे। और ये मिक्स हो चुका है तो अभी हम इसको साइड में रखेंगे। और ये मैंने चार ब्रेड ले लिए हैं, तो अगर आपके पास बचे हुए भी ब्रेड हैं तो चलेंगे। तो अब हम इन ब्रेड को काट लेते हैं। इस तरह से इसके लंबे लंबे टुकड़े करेंगे और अगर आप चाहें तो बीच से भी इन टुकड़ों को काट सकते हैं। और इस तरह से लंबे टुकड़े मैंने कर लिए हैं। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनने वाला है, तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। और देखिए पहले से ये जो घोल मैंने बनाया था वो काफ़ी ढीला हो चुका है। और एक ब्रेड का इस तरह से हम पीस ले लेंगे और जो आलू और प्याज के लच्छे मिक्स करके रखे हैं इस पर चिपकाते जाएंगे। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आ रहा है तो आप लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में इसको शेयर करिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। और इस तरह से पूरे ब्रेड पर इसको फैलाते जाएंगे और हर तरफ से इसको अच्छे से मिक्सचर से कवर कर देंगे, जिससे ये किसी भी तरफ से खुला ना रहे और ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बने। और इस तरह से इसको दबा देंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छे से मैंने इसको कवर कर दिया है। इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लेंगे। और एक तरफ मैंने तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल को मीडियम फ्लेम पर गर्म करना है और गर्म हो जाने के बाद इसमें एक एक करके नाश्ते को डालते जाएंगे। डालने के तुरंत बाद इसको नहीं पलटना है, लगभग एक मिनट बाद ही इसको पलटना है। और ऊपर से इस तरह से इसके ऊपर तेल करते जाइए, जिससे ये ऊपर से भी थोड़ा सिक जाएगा। और एक मिनट बाद इस तरह से आप इसको पलट दीजिए। और ये देख रहे हैं ना आप, इसके ऊपर कितना बढ़िया कलर आया है। तो इसी तरह से हम सारे नाश्ते को पलट देंगे। ये नाश्ता बाज़ार के समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। जब भी आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो क्या बाज़ार के समोसे और क्या कचौड़ियाँ, बहुत ही टेस्टी लगेगा आपको। तो एक बार इस नाश्ते को ट्राई करना बनता ही है। फिर चाहे आप इसको चाय के साथ एंजॉय करिए या चटनी के साथ, बहुत ही मज़ेदार लगेगा। और आप देख रहे हैं ना, इसको तीन से चार बार पलटते हुए मैंने सेक लिया है और कितना बढ़िया इसके ऊपर कलर आया है।
देखने से ही ये बहुत ही टेस्टी लग रहा है और खाने का मन कर रहा है। तो देखिए अब हम इसको निकाल लेते हैं और इसी तरह से फटाफट से घर के सामान से बिना किसी झंझट से ये टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है। तो अगर आपको भी इस नाश्ते की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।